हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? हम क्लास टेंथ जो फिज़िक्स का चैप्टर वन है लाइट, उसके एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, an object is place at distance zero point twenty five metre in front of plane mirror, the distance between object and image. एक प्लेन मिरर है, ऐसे प्लेन मिरर होगा, उसके फ्रंट पे एक ऑब्जेक्ट रखा है जिसका डिस्टेंस है 0.25 मीटर और इसकी जो इमेज बनेगी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में बनेगी। तो अब इसकी इमेज का डिस्टेंस कितना होगा, ठीक है, the distance between object and image वो पूछा हुआ है, ठीक है, वो आपने निकालना है। अब प्लेन मिरर का बात कर रहे हैं तो अगर ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस 0.25 है तो इमेज का भी कितना होगा, 0.25। जब आप 0.25, 0.25 को ऐड करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, इमेज का distance between object and image, ठीक है। इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो सी 0.5 मीटर। ये प्लेन मिरर है ना, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो जहाँ पे इमेज बन रही है इन बीच का डिस्टेंस कितना है, ठीक है, वो बताना है हमने। अगर इसका 0.5 है तो इन दोनों का क्या होगा, 0.5, दोनों को हमने ऐड कर देना है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, the angle of incidence for a ray of light having zero reflection angle is. अब बोल रहे हैं कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो ज़ीरो है, तो बताओ कि जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा वो कितना होगा। आपने जब लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ा होगा तो वहाँ पे बोला यही है कि जो तीनों रे हैं कौन कौन सी, इंसिडेंस, नॉर्मल, रिफ्लेक्टेड। इंसिडेंट जो सन से आती है, रिफ्लेक्टेड यहाँ से डायरेक्शन चेंज होगी जिसकी, ये तीनों एक ही प्लेन पे लाई करती हैं। ये फर्स्ट लॉ था, इंसिडेंस, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड, ये तीनों ही <clears throat> तीनों एक ही प्लेन में लाई करती है। ये फर्स्ट था। सेकंड था कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये इधर एंगल बन रहा है, और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, वो दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। सेकंड लॉ क्या बोलता है कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है वो इक्वल होते हैं। अगर यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़ीरो है तो रिफ्लेक्शन कितना होगा, वो भी ज़ीरो ही होगा। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा for a real object produce a real image. अब आपको ये पता होना चाहिए कि रियल इमेज कौन सा मिरर बनाता है। आपके पास स्फेरिकल मिरर है, जब आपने इसको सेंटर में से काटा, जो कर्व वाली साइड बनती है, ठीक है, ये वाली साइड बनती है, ये इसको हम कनकेव मिरर बोलते हैं और ये वाली साइड को हम कन्वेक्स मिरर बोलते हैं। और जो कनकेव मिरर होता है वो हमारी क्या बनाता है, रियल इमेज। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अब कब बनाता है रियल इमेज? जब ऑब्जेक्ट की पोजीशन फोकस और इन्फिनिटी पे होगी, ठीक है, इन्फिनिटी और फोकस के बीच में जब ऑब्जेक्ट होगा तब कौन सी इमेज बनती है, रियल इमेज। इसका एक टेबल है अलग से, अगर आपको वो टेबल चाहिए होगा तो मैं उसकी अलग वीडियो डाल दूंगी, आप कमेंट में बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो डेंटिस्ट होते हैं वो कैविटी चेक करने के लिए कौन सा मिरर यूज़ करते हैं, ठीक है, मतलब जिससे बड़ा दिखता है वो कौन सा मिरर होता है, वो कनकेव मिरर होता है, ठीक है। और कन्वेक्स कौन सा होता है, जो रियर व्यू, ठीक है, व्हीकल के रियर व्यू दिखने के लिए, क्योंकि उसमें सारा इरेक्ट होके इमेज बनती है, ठीक है, छोटी छोटी इमेज बनती है और सारा दिखता है। लेकिन डेंटिस्ट कौन सा यूज़ करते हैं, कनकेव मिरर। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब यहाँ पे बोला है कि जो कनकेव मिरर होता है वो इरेक्ट और इनलार्ज इमेज, ठीक है, कौन सी इमेज बनाता है, इरेक्ट और इनलार्ज। इसका भी एमसीक्यू पूछ सकते हैं कि इरेक्ट और इनलार्ज इमेज कौन बनाता है, कनकेव मिरर, ठीक। अब यहाँ पे बोला है कि एक object at a distance 15 centimetre is slowly move toward the pole of a convex mirror. अब कन्वेक्स मिरर की बात आ रही है, ये होता है कन्वेक्स मिरर, यहाँ पे होता है पोल। तो बोलते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है, उसका डिस्टेंस 15 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो उस टाइम कौन सी इमेज बनेगी। अब कन्वेक्स में कौन सी इमेज बनती है, डिमिनिश्ड एंड वर्चुअल, ठीक है, डिमिनिश्ड एंड वर्चुअल। कौन सी इमेज बनेगी, diminished and virtual. Convex mirror का केस आए तो हमेशा ऑलवेज कौन सी इमेज बनती है, वर्चुअल और डिमिनिश्ड, ठीक है, ये याद रखना, कन्वेक्स मिरर में ऑलवेज वर्चुअल और डिमिनिश्ड। एक कन्वेक्स मिरर होता है, एक लेंस। अभी हम मिरर की बात कर रहे हैं, लेंस की नहीं बात कर रहे हैं, ठीक है। कैसे बना था ये, ऐसे ही, ये वाला कन्वेक्स मिरर था और ये वाला कनकेव मिरर था, स्फेरिकल मिरर को तोड़ के बने थे ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a concave mirror radius thirty centimetre is placed in water. ठीक है, अब जैसे ये कनकेव मिरर है, अब बोल रहे हैं इसका रेडियस, रेडियस होता है हाफ, कितना है thirty centimetre in water, water की बात कर रहे हैं। तो its focal length in air, air and water different by, अब बोल रहे हैं जो इसकी फोकल लेंथ होगी, फोकल लेंथ की बात कर रहे हैं, हवा में और पानी में कितनी डिफर होगी। आपको ये पता होना चाहिए जो फोकल लेंथ होती है वो किसी मीडियम के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। तो इसका हमारा क्या आएगा, ज़ीरो। ठीक है, किसी मीडियम के ऊपर डिपेंड नहीं करती है, तो आंसर डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the image found by concave mirror is real, inverted and same size, the position of object. अब बोल रहे हैं कि जो कनकेव मिरर है जब वो रियल, इन्वर्टेड और सेम साइज और जैसा ऑब्जेक्ट है वैसी ही इमेज बना रहा है, तो उस टाइम हमने ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखा होगा। ठीक है, तो उस टाइम जो हमारा, अ, ऑब्जेक्ट होगा वो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में होगा। ठीक, सेम साइज इमेज कब बनेगी, सेम साइज इमेज कब बनाएगा कनकेव मिरर। कनकेव मिरर की बात हो रही है, कनकेव मिरर रियल इमेज बनाता है और कन्वेक्स वर्चुअल बनाता है। ठीक है, ये पता होना चाहिए, कनकेव हमेशा रियल बनाता है, कन्वेक्स हमेशा वर्चुअल बनाता है। तो सेम साइज कब बनाएगा, जब ऑब्जेक्ट फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में होंगे। The nature of image found by concave mirror when the object is placed between focus and centre of curvature observe by, वही आ गया। ठीक है, जब ऑब्जेक्ट फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है तो उस टाइम कनकेव मिरर, किसकी बात कर रहे हैं, कनकेव मिरर कैसी इमेज बनाएगा, रियल बनाएगा, इन्वर्टेड बनाएगा, इनलार्ज, कौन सी, रियल, इन्वर्टेड, इनलार्ज। ठीक है, अब यहाँ पे जैसे आप ऑप्शन से भी टिक कर सकते थे, डिमिनिश्ड आ गया वो तो, अ, इसमें कन्वेक्स में बनती है, वर्चुअल आ गया वो भी इसमें कुछ केस होते हैं एक्सेप्शनल उसमें बनती है, यहाँ पे वर्चुअल ये तो आना ही नहीं था, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the nature of image found by convex mirror. अब यहाँ पे देखो कन्वेक्स मिरर की, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कनकेव मिरर कौन सी इमेज बना रहा है, कन्वेक्स मिरर कौन सी इमेज बना रहा है। When the object distance from the mirror is less than distance between pole and focal, ठीक है, पोल एंड फोकल लेंथ के बीच में जब ऑब्जेक्ट होता है तो उस टाइम इमेज कौन सी बनती है, किसकी बात कर रहे हैं, कन्वेक्स की। तो कन्वेक्स जहाँ पे वर्चुअल है उन दोनों से हमने देखना है, तो सी और डी, इसमें वर्चुअल, अपराइट और डिमिनिश्ड, ठीक है। तो ऑप्शन सी कन्वेक्स में जब वर्चुअल आ जाता है और डिमिनिश्ड आ जाता है उसको टिक लगा के आ जाना है। अब यहाँ पे देखो convex mirror always form a virtual, erect and diminished, और जो कनकेव होता है वो रियल इनलार्ज, ठीक है, रियल और इनलार्ज, इसका वर्चुअल और डिमिनिश जब आ जाता है तो मतलब कन्वेक्स ही है, और रियल और इनलार्ज आता है तो मतलब वो कनकेव मिरर की बात हो रही है, ठीक है। इन दो, इन दोनों को ध्यान में रखना।